मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरे देश की धरती।
के रहना रे बाबा, बच के रहना रे, बच के रहना रे बाबा, तुझ पे नजर है।
अरे तेरा ना होगा कम सनम तेरी कसम हो।
प्यार तुम्हें किस मोड़ पे ले आया।
समुंदर में नहा के और भी नमकीन।
सरल भाषा की कहानी आम जनता को तुरंत समझ आती है, पर इस सरल भाषा लिखने वाले इंसान की असली जिंदगी का सच पता चल जाए तो दर्शक भी सोचने को मजबूर हो जाएगा। राजेश खन्ना अक्सर फिल्मकारों को कहते थे कि उन पर फिल्माने वाले गाने सिर्फ आनंद बख्शी लिखेंगे, पर जब अमिताभ बच्चन का दौर आया तो वे कहते थे कि उनके फिल्म के गाने सिर्फ gulshan bawra लिखेंगे। जी हाँ, आज की कहानी मशहूर गीतकार और एक्टर gulshan bawra पर है। एक पागल आदमी, जी हाँ, ऐसा पागल व्यक्ति जिसकी सादगी के कारण ना जाने कितने सारे गीतों का निर्माण हुआ। बात उस जमाने की है जब Gulshan Kumar Mehta अपनी पहली फिल्म सट्टा बाजार का गीत लिख रहे थे। एक दिन उस दौर के मशहूर फिल्म डिस्ट्रीब्यूटर शांति भाई पटेल इसी फिल्म के डायरेक्टर रविंद्र दावे से मिलने आए। उन्हें उस इंसान से मुलाकात करनी थी जिसने उनकी फिल्म के लिए ट्रैक से हटकर गाने लिखे थे। रविंद्र दावे ने तुरंत ही Gulshan Kumar Mehta को बुलाकर शांति भाई के सामने खड़ा किया। रंगीन कपड़े पहना हुआ 20 साल का दुबला पतला इंसान, फैले हुए टेढ़े मेढ़े बाल, अंदर की तरफ दबे हुए गाल और लंबा चेहरा। इस अवतार में जब शांति भाई पटेल ने उन्हें देखा तो सबसे पहला शब्द उनके जुबान से निकला, बावरा। अरे ये तो पागल दिखता है, बावरा है ये। इस बावरे के गीतों से शांति भाई इतने खुश हुए कि उन्होंने उनका नाम फिल्म पोस्टर पर भी लिख दिया। तो इस तरह Gulshan Kumar Mehta gulshan bawra बन गए। तो चलिए gulshan bawra के बचपन के साथ कहानी की शुरुआत करते हैं। 12 अप्रैल 1937 में अविभाजित भारत के Sheikhupura गांव में इनका जन्म हुआ था। ये गांव लाहौर के बिल्कुल करीब है। इनके पिताजी चमन लाल मेहता का कंस्ट्रक्शन का व्यापार था और माताजी विद्यावती मेहता धार्मिक महिला थी। धार्मिक गतिविधियों में बचपन गुजारने के कारण गुलशन के दिमाग में भी संगीत के प्रति भावनाएं जागृत हो गईं। पर एक दिन गुलशन के आंखों के सामने हत्याकांड हुआ। भारत पाकिस्तान विभाजन के वक्त भड़के दंगों में गुलशन के आंखों के सामने उनकी माता-पिता और चाचा की हत्या हुई। उस वक्त वे 10 साल के थे। आंखों के सामने माता-पिता को मरता हुआ देखकर उनके दिमाग पर गहरा असर पड़ा। उस वक्त उनकी बड़ी बहन जयपुर शहर में थी। भाइयों को दंगों से बचाने के लिए बहन ने पूरी कोशिश की और आखिरकार गुलशन को जयपुर लाया गया।
जैसे जैसे उनकी उम्र बढ़ी, वे शेर व शायरियों में तल्लीन रहने लगे। कविताएं रचना उनकी आदत बन गई। फिर आगे चलकर उन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी से डिग्री ली। कॉलेज के दिनों से उन्होंने सोच रखा था कि एक दिन वे भी फिल्म जगत में काम करेंगे। इस सपने को साकार करने के लिए उन्होंने खूब प्रयास किए, पर वे अकेले रहकर कुछ भी कर नहीं सकते थे। फिल्म जगत से तो उनका दूर दूर तक का नाता नहीं था। आखिरकार तंग आकर उन पर रेलवे में जॉब करने की नौबत आई। उन्हें लगा कि अगर कोटा शहर में रेलवे स्टेशन में जॉब मिल जाए तो अच्छा होगा, लेकिन वहां भी उनकी दाल नहीं गली। इस छोटी सी हार ने उन्हें दोबारा मुंबई के सपने दिखाए। हुआ ये कि वे कोटा से सीधे मुंबई आ गए और रेलवे विभाजन में क्लर्क की नौकरी करने लगे। पर क्लर्क की जॉब में उनका मन नहीं लगता था, इसलिए जब भी समय मिलता वे फिल्म स्टूडियोज में चक्कर लगाने लगे। अलग अलग फिल्मकारों को वे शेरो शायरी और कविताएं सुनाने लगे, पर उनके गीतों में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाता था। एक दिन उन्होंने कल्याण जी वीरजी शाह को अपने गीत सुनाए। कल्याण जी को गुलशन के गीत अच्छे लगे और आगामी फिल्म चंद्रसेना में उन्हें मौका दिया। उन्नीस सौ उनसठ में रिलीज हुई इस फिल्म का गीत मैं क्या जानूं कहाँ लागे ये सावन मतवाला रे, ये गुलशन मेहता उर्फ बावरा का पहला गीत साबित हुआ।
मैं क्या जानूं काहे लागे ये सावन मतवाला रे, रूप जवानी मस्ती ने ये।
इस फिल्म में उन्हें कोई क्रेडिट नहीं मिला, पर कुछ समय के बाद कल्याण जी को आनंद जी का साथ मिला और दोनों ने मिलकर सट्टा बाजार फिल्म को संगीत दिया। इस फिल्म को संगीत देने से पहले कल्याण जी आनंद जी ने गुलशन को बुलाया और उनसे गीत लिखवाए। अब यहाँ गुलशन साहब का गजब का टैलेंट देखने को मिलता है। gulshan bawra ने देखा कि कल्याण जी आज भी उन्हें नहीं भूले हैं। इस बात को गुलशन ने गीत के माध्यम से साझा किया और इन शब्दों में अपनी भावनाओं को दर्शाया। तुम्हें याद होगा कभी हम मिले थे, ये वही गीत था जिसे सुनकर शांति भाई पटेल उनसे मिलने के लिए आए थे।
कभी हम मिले थे मोहब्बत की राहों में मिलके।
मगर इतना बेहतरीन गीत लिखने के बाद भी gulshan bawra का संघर्ष का दौर खत्म नहीं हुआ। हालांकि इसी फिल्म का दूसरा गीत लोगों को खूब पसंद आया, चांदी के चंद टुकड़ों के लिए ईमान को बेचा जाता है।
यहाँ ऐसी भी कुछ कलियां हैं जो ना बोले ना मुंह खोले।
अगले आठ साल तक उन्होंने कड़ा संघर्ष किया। बीच बीच में उन्होंने कुछ फिल्मों के लिए एक्टिंग भी की, लेकिन बाद में उन्हें समझ आया कि वे अभिनय के मामले में कच्चे ही हैं।
मैं तुम्हें एक थप्पड़ मारूंगा। वो जो गाना गा रही है ना, वो मेरी बीवी है, मिस निशा।
ऐसे में उनके जीवन की सबसे बड़ी हिट फिल्म रिलीज हुई। उस फिल्म का नाम था Pukar. जय जवान जय किसान पर बनाई गई इस फिल्म को दर्शक आज भी भूले नहीं हैं और हर साल 26 जनवरी और 15 अगस्त को मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती ये गाना रेडियो या टीवी पर तो जरूर बजता है। आपको ताज्जुब होगा कि इस गाने को लिखते वक्त gulshan bawra उन दिनों को याद कर रहे थे जब वे रेलवे में नौकरी कर रहे थे। इस नौकरी के बहाने उन्हें अनाज की बड़ी-बड़ी बोरियां पंजाब से मुंबई आते हुए देखने का बड़ा सौभाग्य मिलता था। गेहूं से लदी बोरियों को याद करके उन्होंने वो गीत लिखा था। आपको ये भी बता दूं कि उन्होंने ये गीत राज कपूर की फिल्म जिस देश में गंगा बहती है के लिए लिखा था। लेकिन आपको तो पता ही है कि राज कपूर और गीतकार शैलेंद्र जिगरी दोस्त थे, इसलिए राज कपूर ने gulshan bawra का वो गीत अपनी फिल्म में रखा नहीं। gulshan bawra अपने काम के प्रति बेहद कठोर थे। वे हद से ज्यादा काम नहीं लेते थे और जो भी काम उन्हें मिलता वे उसे जी जान से पूरा करते थे, इसलिए उनकी फीस भी ज्यादा थी। एक समय ऐसा भी था जब वे एक फिल्म के लिए नब्बे हजार रुपए लेते थे। उस जमाने में मुंबई में साठ हजार में बड़ा सा घर भी मिलता था। इस बात पर गुलशन अपने इंटरव्यू में कहते हैं, मैंने कभी अपनी कीमत से समझौता नहीं किया क्योंकि मैंने कभी अपने काम से समझौता नहीं किया। gulshan bawra ने अपने फिल्मी गीतों में जीवन के हर रंग को स्थान दिया। उनके लिखे गीतों में दोस्ती, रोमांस, मस्ती, गम आदि विभिन्न पहलू देखने को मिलते हैं। जंजीर फिल्म का गीत यारी है ईमान मेरा यार मेरी जिंदगी दोस्ती की दास्तां बयां करता है। तो दुक्के पे दुक्की हो या सत्ते पे सत्ता, गीत मस्ती के आलम में डूबा हुआ है। उन्होंने बिंदास प्यार करने वाले जवां दिलों के लिए भी खुल्लम खुल्ला प्यार करेंगे, कस्में वादे निभाएंगे हम जैसे गीत लिखे। उनके पास हर मौके के लिए गीत तैयार थे। एक दिन वे आर डी बर्मन के साथ बात कर रहे थे। सामने स्विमिंग पूल था। वहां से एक महिला तैरते हुए बाहर निकली। इस नज़ारे को देखकर उनके मन में ये वाला गीत लिखने की इच्छा हुई, समंदर में नहा के और भी नमकीन हो गई हो। आर डी बर्मन, मोहम्मद रफ़ी, कल्याण जी, आनंद जी इनके खास दोस्त हुआ करते थे। जब भी उन्हें मौका मिलता वे आर डी बर्मन के ऑफिस जाकर शराब पीते थे। gulshan bawra की शादी का एक किस्सा बड़ा मशहूर है। एक दिन वे लड़की देखने गए, पर लड़की के पिता ने उन्हें पहचाना नहीं, क्योंकि उस जमाने में लोग सिर्फ एक्टर्स को पहचानते थे। लड़की के पिताजी ने उन्हें ना सिर्फ घर से निकाला बल्कि अनाप शनाप बातें सुनाकर अपमानित भी किया।
इस बात पर गुलशन बड़े नाराज हो गए, इसलिए उन्होंने फैसला किया कि वे एक गाने में परफॉर्मेंस करेंगे।
दीवाने हैं दीवानों को ना घर चाहिए ना दर चाहिए।
अमिताभ बच्चन की जंजीर फिल्म का ये गाना जबरदस्त हिट हुआ। तो ऐसे थे gulshan bawra। उनसे जुड़ी और भी कहानियां हैं जिस पर दूसरे भाग में चर्चा करेंगे। आखिर में ये बताना ज़रूरी है कि उन्होंने मरने से पहले वसीयत में लिख दिया था कि उनके पार्थिव शरीर के सारे अंग दान किए जाएं। आपको ये भी बता दूं कि उनकी शादी अंजू बावरा से हुई थी और उनसे कोई उन्हें संतान नहीं हुई। बाकी उनकी Filmography आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। धन्यवाद।